तुमने सोलह संसे किये राम जी पर मैंने समझाया और तुमने समझा नहीं मैंने सुचा बहनुमान बन जाओं और ताली बजाकर राम कथा कहूंगा श्रोताओं के सारे संसे दूर हो जाएंगे राम कथा संदर करतारी संशय भिहग उडावन हारी राम कथा संदर करतारी संशय भिहग उडावन हारी राम कथा वहां तो तुम ताली नहीं बजाने देती थी के ताली बजाओं कि मेरी नीड टूट जाए अब हनुमान जी बनकर ताली बजाओंगा कौन मुझे रूकेगा इसलिए मुझे हनुमान बनना है राम जी के लिए नाचना है तुमने भगवान राम का अपमान किया ना सीता जी का बेश तुमने बना लिया पुनि-पुनि हरदय विचार कर इधर सीता कर रूप राम जी का आप मान किया था मैं राम जी का दूत बनकर आपके चरनों में आ रहा हूं मुद्र का देने आपको प्रसन करने इस पाप का जो पाप तुमने किया भोगना मुझे पड़ेगा क्योंकि पत्नी का पाप तो पती को भोगना पड़ते ही है ना इसे पार्वती मुझे हनुमान बनना है बानर बनना है बानर बनूगा मैं पार्वती तुम्हारे दुख सागर को मैं नहीं मिटा पाया नितनव सोच सची सती उर्भारा कब देहें दुख सागर पारा अब हनुमान बनूगा तो सागर को लांग जाओंगा मैं इसे मुझे बानर बनना है हरते भे हनुमान पार्वती मैं प्रायस्चित करूंगा अब तुम सीता जी का रूप बनाई तुम्हें नहीं रोक पाया समझाया था पर तुम नहीं मानी तुम्हेंने तुम्हारा त्याग किया और सीता जी दुखी होई होगी अब बेटा बनकर उनकी सारे दुख को मैं दूर करूंगा भूरत बीरह जलधी हनुमाना भूरत बीरह जलधी हनुमाना भय उतात मुकह जलयाना भय उतात मुकह जलयाना भय उतात मुकह पार्वति इस्यो अवतार की स्काम का मैं पूजा करना चाहता था पर मेरे पास आथ ही नहीं करनित करह रामपद पूजा हनुमान बनुगा तो राम जी की चर्ण की पूजा भी करूंगा और चर्ण धीरे-धीरे दबाऊंगा बड़ भागी अंगद हनुमाना चर्ण कमल चापत बिधिना इसे मुझे वानर बनना है पारवति चर्ण नहीं है तो सेवा नहीं हो पाती अब मेरे पास चर्ण रहेगा तो राम जी कीतनी सेवा करूंगा मैं कि राम जी स्वायम कहेंगे सुनसुत तो ही उरिन मैं नहीं यहां तो है शिव अवतार में मैं राम जी का सेवक हूं स्वामी हूं सखा हूं लोग कहते हैं कि शिव जी का कोई बाप नहीं है तो मुझे एक बाप तो चाहिए पिता चाहिए एक माता चाहिए श्वतर्षे्रु जी ने मेरे जिज दोस्ट गिनाएं वही थे अगुन अमान मात प्तु हीना मेरे पस माता पिताँ नहीं मेरे पस माता पिताँ नहीं और जब हनुमान जी बन जाओंगे तब तब सीता जी मेरी माता बनेंगी और राम जी मेरे पिता बनेंगी इसरे मुझे बानर बनना है हरते भे हनुमान पारवती रावन को बरदान देकर मैंने बहुत बढ़ी भूल की एक एक सिर उसने मुझे अर्कित किये करोणों करोणों सिर मैंने दे दी सादर शिवक हसीष चड़ाए एक एक ते कोटिन पाए एक एक के कोटिन पाए लंका मैंने उसको बक्सीष में दे दी उपहार में दे दिया उपहार में दे दिया एक बार पारबती जी ने शिव जी से खाय miei मुझë घर बनवा दीजिए हुआ है भार क्या करोगे लेकर है के ओदया है कैलास में रह रहें काशी में रह रहें कहा ніहीं मुझे घर चाहिए मैं घरवाली हूँ तो घर चाहिए जब मेरे पास घर नहीं था आपकी घरवाली कैसी तो शिव जी ने पारवती जी के कहने से घर लंका बनवा दी अब शिव चाहते थे कि इसे पिंज छूटे तो कहा इसका कर्मकांड कौन कराएगा बास्तु पूजा शिव जी ने कहा रावन को बुला लेते हैं रावन बहुत अच्छा कर्मकांड जानता है रावन को बुला लिया रावन आया उतो राख्शस है रक्षत सर्बम स्वार्ठम यहसराख्शस है जो सब कुछ अपने लिए रखना चाहता उसे राख्शस कहते जे देता हुную है उसे देवता कहते हैं also do को देता है उसे देवता कहते हैं रावण लंकाद देख्टा रहा है पार्वत्य जी बहुत प्रसंद थी कर्म कांद हो गया पार्वत्य जंका दक्षिन मागो रावण अगल गुट्फ तुन ते Honor का आप देंगी दक्षिन पार्वत्त जी मै कह चुकि दूंगी तो रावन ने कह जिए के लंका नगरी मुझे ही दे दी जी ले जाओ शिव जी ने ले खुआ हुआ तुम्हारे मन का अब बनी हुई लंका जो पार्वथी के ले थी बचन के कारण सिव पार्वथी जी ने रावन नो को दे दिया इस लंका का रावन दुरुपयोग कर रहा है इसे मुझे सीता जी को ले आया असोक बाटका जी के निचे रो रही है सीता जी अपनी दी हुई लंका को मुझे स्वयम राख बना देना है जला कर इसे मुझे बानर बनना है हरते भे हनुमान भाव तो बहुत हैं अभी इतना ही आज तब सीता जी ने पार्वती जी ने कहा कि यदि आप हनुमान बनेंगे तो मैं क्या करूंगे में आपके बिना नहीं रह सकती तब का अच्छा इसा करो मैं तो बानर बनूगा तो मेरी पूछ बन जाना तो पार्वती जी ही शिव जी जब हनुमान जी बने तो पार्वती जी उनकी पूछ बन गई राउन की सबसे बड़ी गलती ही है यदि हनुमान जी की पूछ में आग न लगाता तो लंका न जलती पूछ में आग लगा यह पूछ में रहती हैं पारबती पारबती दिनका जब मुझे ही आग लगा रहे हो तो तुम्हारे नगर को मैं ही जला देती हूं जाओ